आइए बच्चों, आज देखते हैं टॉपिक 4.10 Projectile Motion. हो सकता है कि ये नाम आपको पहली बार सुनने में आया हो, लेकिन Projectile Motion आपने बहुत बार बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स की कराई होगी। आपने क्रिकेट में बैट को घुमाया होगा और बॉल को सिक्स मारी होगी, राइट? आपने फुटबॉल को किक मारी होगी, आपने पत्थर को हवा में उछाला होगा, आपने पत्थर को कहीं पे दूर फेंका होगा। इन सभी ऑब्जेक्ट्स ने जो मोशन की उसको बोलते हैं Projectile Motion, और ऐसे ऑब्जेक्ट को कहते हैं projectile. In short definition wise देखा जाए तो Projectile Motion यानी कि जब भी ऑब्जेक्ट को ग्रेविटेशन की प्रेजेंस में फेंका जाता है तो जो मोशन वो करता है उसको कहते हैं Projectile Motion, और ऐसे ऑब्जेक्ट को कहते हैं प्रोजेक्टाइल। जरा ये डेफिनेशन यहाँ पे हम पुटअप कर देते हैं। देखिए, an object thrown under the influence of gravitational force performs projectile motion. Such object is known as projectile. अच्छा, इस Projectile Motion को समझने के लिए हम ये एक्स वाई एक्सिस को लेते हैं और सपोज कीजिए कि आपने यहाँ से इस ओरिजिन से किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो किया है, राइट? तो ऐसे में इस ऑब्जेक्ट की मोशन कुछ इस तरह से होगी। देखिए आप, इस तरह से, राइट? आप कभी भी कोई भी ऑब्जेक्ट अगर ग्रेविटेशन के इन्फ्लुएंस में फेंकेंगे तो ये ऐसे ही मोशन करेगा। अगर आपने एंगल थोड़ा सा कम रखा है तो ये ऐसे मोशन करेगा, अगर आपने एंगल ज़्यादा रखा है तो ये ऐसे मोशन करेगा। लेकिन आप देखिए कि उसका शेप हमेशा ऐसा ही होगा। ये सेमी सर्कुलर शेप नहीं है, देखिए ध्यान से, ये पैराबोलिक शेप है। तो किसी भी Projectile Motion का जो पाथ है वो हमेशा ऐसा पैराबोलिक ही दिखेगा। अच्छा, यहाँ पे कुछ चीज़ें हम समझ लेते हैं पहले। देखिए, पहला तो ये कि ये ओरिजिन से आपने इस ऑब्जेक्ट को थ्रो किया है। सपोज कि ये ब्लैक कलर का ऑब्जेक्ट मैं दिखा रहा हूँ और इसको इस तरफ थ्रो किया है। अब जब हम इसको थ्रो करते हैं तो एक पर्टिकुलर एंगल पे थ्रो करते हैं, यानी कि जो इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर जो होता है वो टेंजेंशियल डायरेक्शन में इस तरह से होता है। मैं जरा इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेता हूँ ऐसे। अब समझिए इसको, ये है इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर यानी कि we zero vector, ठीक है। तो बात यह है कि आप यहां से इस ऑब्जेक्ट को दरअसल इस डायरेक्शन में we zero जितनी वेलोसिटी से थ्रो करते हो, राइट। ये आप देख रहे हो कि इस ओरिजिन के पास ये टेंजेंट बना रहा है, राइट। ये, ये पाथ है, ये ऑब्जेक्ट का पाथ है और इस पाथ के ऊपर मैंने ये टेंजेंट ड्रॉ किया है जो कि वेलोसिटी वेक्टर दिखा रहा है, और ये इनिशियल वेलोसिटी है इसलिए इसको कहते हैं we zero velocity.
और ये जो वेलोसिटी वेक्टर है वो एक्स एक्सिस के साथ यानी कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के साथ कुछ एंगल बना रहा है, जिसको नाम दे देते हैं हम थीटा जीरो, राइट। ये थीटा जीरो एंगल है। तो अब यहाँ पे आप दो कंपोनेंट इसके ले सकते हो। मैं इसके दो कंपोनेंट दिखा देता हूँ। देखिए, एक तो कंपोनेंट आ जाएगा ऐसे, जो कि हो जाएगा इसका एक्स कंपोनेंट, और एक इस तरफ आ जाएगा जो कि हो जाएगा इसका वाई कंपोनेंट। मैं इन कंपोनेंट्स को यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये रेड कलर की लाइन से इस तरह से थोड़ा सा करेक्ट कर लेते हैं इसको। देखिए, ये हो गया एक्स कंपोनेंट और ये वाई कंपोनेंट, ठीक है। अब ये है वेलोसिटी वेक्टर जो कि एंगल बना रहा है थीटा जीरो, तो ऑब्वियसली ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, v zero cos theta zero, और ये कंपोनेंट हो जाएगा v zero sine theta zero. अगर आपने कंपोनेंट ठीक से समझा है तो यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी, वरना ये बात आपके पल्ले नहीं पड़ रही होगी। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ये एक्स डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है वो है v zero cos theta zero, और वाई डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है वो है v zero sine theta zero, ठीक है। अब एक बार फिर से बात को दिमाग में उतार लीजिए आप कि आपने यहाँ से इस ऑब्जेक्ट को थ्रो किया, जब आपने थ्रो किया तब जो वेलोसिटी वेक्टर था वो इस डायरेक्शन में था, यानी कि इस पाथ के टेंजेंशियल डायरेक्शन में था। तो ये इसकी इनिशियल डायरेक्शन होगी। किसकी इनिशियल डायरेक्शन? इनिशियल वेलोसिटी की ये डायरेक्शन होगी, जो कि एंगल बना रहा है थीटा जीरो, तो इसके कंपोनेंट हो गए v zero cos theta zero और v zero sine theta zero. जैसे जैसे ऑब्जेक्ट आगे जाएगा वैसे वैसे ये वेलोसिटी वेक्टर जो है झुकता जाएगा। समझ रहे हो ना आप? आपको यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करना है तो यहाँ की वेलोसिटी मिलेगी, फिर आप यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो यहाँ की वेलोसिटी ऐसे मिलेगी। तो समझिए जब ये यहाँ पे होगा, यानी कि ये जो हाईएस्ट पॉइंट है, राइट, ये हाईएस्ट पॉइंट है ना यहाँ पे, तो ये जो हाईएस्ट पॉइंट है वहां पे वेलोसिटी वेक्टर ऐसे आ जाएगा, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तब इसका एंगल थीटा जीरो जो है वो जीरो हो गया होगा। तो ये जो एंगल है वो थीटा जीरो है, इनिशियल एंगल है, और मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने के बाद उसका एंगल हो जाएगा जीरो और वेलोसिटी वेक्टर ऐसे एक्स डायरेक्शन में ही हो जाएगा। इसके बाद वापस वेलोसिटी वेक्टर ऐसे नीचे की ओर झुकता जाएगा। तो हमें तो सिर्फ यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी की जो डायरेक्शन है उसको लेना है और उसके ऊपर ही पूरे इक्वेशंस हम बनाने वाले हैं। अच्छा, ये पूरी जो Projectile Motion है इसके लिए क्या-क्या इक्वेशन बनाने हैं उसको पहले हम समझ लेते हैं। देखिए, एक तो हम लेंगे इसकी, अ, मैक्सिमम हाइट जो इसने अचीव की है उसके लिए लगने वाला टाइम। देखिए, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ।
ये है इसकी मैक्सिमम हाइट, ठीक है। ये इस Projectile Motion की मैक्सिमम हाइट है जिसको कहेंगे हम एच एम, और इसके लिए लगने वाला जो टाइम है इसको हम कहेंगे T is equal to T M, time for maximum height. और ऑब्जेक्ट यहाँ पे नीचे पहुंच जाए उसमें जो टाइम लगता है इसको कहेंगे हम time of flight, T is equal to T F. T F यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट, यानी कि जहां तक ये ऑब्जेक्ट उड़ रहा है वहां तक का टाइम। तो यहां से ऑब्जेक्ट निकला और यहां पे नीचे गिरा, तब तक ये उड़ रहा था, तो तब तक जो टाइम लग गया उसको कहते हैं time of flight, T F. और एक और फिजिकल क्वांटिटी है जो कि हमें इसमें दिखानी है, और वो है इस ऑब्जेक्ट की रेंज। ये रेंज क्या है मैं आपको समझाता हूँ, ज़रा देखते जाइए। देखिए इसको कहते हैं रेंज, ये जो है ये है रेंज are, ठीक है। देखिए इनिशियल पॉइंट से लेके ये फाइनल पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है इसको कहते हैं रेंज, रेंज are. तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे हमें चार फिजिकल क्वांटिटी बेसिकली डिराइव करनी है। एक है एच एम यानी कि मैक्सिमम हाइट, एक है टी एम यानी कि time for the maximum height, एक है टी एफ यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट, और एक है रेंज are. Basically इन चारों के इक्वेशन हमें बनाने हैं। अब सबसे पहले हम जो इनिशियल कंडीशन है यानी कि टी इक्वल टू जीरो वाली जो कंडीशन है उसके लिए कुछ चीज़ें लिख लेते हैं। For t is equal to zero देखिए क्या क्या आएगा। एक तो ये कि x zero is equal to zero और y zero is equal to zero. ये क्या हो गया, इनिशियल एक्स पोजीशन और इनिशियल वाई पोजीशन। भाई सीधी सी बात है, इनिशियली ऑब्जेक्ट कहाँ था, ओरिजिन पे, तो ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, जीरो जीरो, इसलिए x zero is equal to zero and y zero is also zero. फिर इनिशियल वेलोसिटी ले लेते हैं जिसको हम नाम दे देते हैं वी जीरो एक्स, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट, तो वो आपको फिगर में दिख रहा है v zero cos theta zero and v zero y is equal to v zero sine theta zero, right. दूसरा, इसके, अ, एक्स डायरेक्शन का जो एक्सेलरेशन है वो हो जाता है जीरो और वाई डायरेक्शन का जो एक्सेलरेशन है वो हो जाता है माइनस जी।
देखिए, इसके बारे में अभी हम बात करेंगे, पहले आपको जरा सा ये समझा देता हूं मैं। देखिए, ये जो मोशन है Projectile Motion, ये Projectile Motion एक्स डायरेक्शन में कांस्टेंट वेलोसिटी वाली मोशन होती है, इसलिए एक्स डायरेक्शन में इसका एक्सेलरेशन जीरो होता है। जबकि वाई डायरेक्शन में जो है वो कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाली मोशन होती है। कांस्टेंट एक्सेलरेशन भी कितना, माइनस जी जितना। आपको पता है कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है वो माइनस लेना पड़ता है, तो ए वाई इजकल टू मैंने लिखा है माइनस जी। मैं यहाँ पे फिगर में भी दिखा देता हूँ कि ये जो मोशन हो रही है उसके दौरान जो एक्सेलरेशन है a, that will be equal to minus g caret J, right, minus g caret J. क्योंकि आप समझिए कि इस पूरी मोशन के दौरान ये ऑब्जेक्ट ग्रेविटी में है, राइट। अगर आप कुछ भी ग्रेविटी में फेंकते हो, मैं कह रहा हूं कि फेंकते हो, यानी कि आपने एक बार फोर्स लगा दिया और फेंक दिया, फिर आप फोर्स नहीं लगा रहे, तो जब भी आप ग्रेविटी में कुछ भी फेंकते हो तो उसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगता ही है, इसलिए उसको ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन मिलना ही मिलना है, राइट। तो जब ये ऊपर जा रहा है तब इसको इतना ग्रेविटेशनल डी एक्सेलरेशन मिलता है, जी जितना ग्रेविटेशनल डी एक्सेलरेशन मिलता है, इसलिए हमें माइनस जी लिखना पड़ता है। जब ये नीचे आ रहा है तब इतना ही इसको एक्सेलरेशन मिलता है, जी जितना उसको एक्सेलरेशन मिलता है। अब क्योंकि वो नीचे की डायरेक्शन है इसलिए हमें माइनस लिखना पड़ता है। यानी कि ग्रेविटी की प्रेजेंस में आप कोई भी मोशन करवा लो, चाहे आप इसको ऐसे मोशन करवा लो या ऐसे मोशन करवा लो या आप किसी भी डायरेक्शन में इसको फेंक दो, तो इसको नीचे की ओर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन मिलेगा ही मिलेगा। इसलिए हम हमेशा जो भी ऑब्जेक्ट हमें थ्रो किया है या फिर जो भी ऑब्जेक्ट फ्री फॉलिंग कर रहा, कर रहा है उसमें हम a is equal to minus g caret J लिख ही सकते हैं। तो एक्स डायरेक्शन में कांस्टेंट वेलोसिटी यानी कि एक्सेलरेशन जीरो और वाई डायरेक्शन में कांस्टेंट एक्सेलरेशन जो कि है जी जितना, इसलिए ए वाई इजकल टू मैंने लिखा है माइनस जी। तो ये हो गई इसकी इनिशियल कंडीशंस। अब देख रहे हो कि इनिशियल कंडीशंस में हमने क्या-क्या लिया है। हमने एक तो इसकी पोजीशन ली है, इसकी वेलोसिटी ली है और इसके एक्सेलरेशंस लिए हैं। ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये टी इजकल टू जीरो के लिए इतनी बातें आपको याद रखनी है। अब इस Projectile Motion की डिटेल में आगे बढ़ें, मीन्स कि इसके इक्वेशन वगैरह हम देखें, उससे पहले इसके कुछ फैक्ट्स आप समझ लीजिए। देखिए, ये है इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स Projectile Motion के लिए। नंबर एक, Projectile Motion is parabolic in shape. आपने देखा कि Projectile Motion हमेशा पैराबोलिक शेप में होती है। It is a resultant motion of two simultaneously occurring components of motion in two perpendicular directions. देखिए, ये बात समझने लायक है।
ये जो पैराबोलिक मोशन है वो दरअसल दो परपेंडिकुलर मोशंस का एडिशन है, या फिर कहें कि पैराबोलिक मोशन जो है वो दो साइमल्टेनियसली अकरिंग कंपोनेंट मोशन का रिजल्ट है। एक और तरह से मैं कह सकता हूं कि कोई भी एक पैराबोलिक मोशन वो दरअसल दो परपेंडिकुलर मोशन के रिजल्ट से बन रहा है। इसमें ये जो दो परपेंडिकुलर मोशन है वो क्या है? एक है यूनिफॉर्म मोशन, यानी कि velocity vx is equal to constant in horizontal direction. इसमें एक मोशन ऐसी है जो कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है और वो कांस्टेंट वेलोसिटी वाली मोशन है, और दूसरी constant accelerated motion in vertical direction, यानी कि वाई डायरेक्शन। वाई डायरेक्शन में जो मोशन है वो कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाली मोशन है, एक्स डायरेक्शन में जो मोशन है वो कांस्टेंट वेलोसिटी वाली मोशन है। इस बात को जरा अच्छे से समझ लीजिए। ये जो मोशन हो रही है ये मोशन दरअसल दो मोशन का कॉम्बिनेशन है, दो मोशन जो कि पैरेलल अकर कर रही है। एक मोशन जो कि एक्स डायरेक्शन में है कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ, और एक मोशन जो कि वाई डायरेक्शन में है कांस्टेंट एक्सेलरेशन के साथ। इस बात को अगर आप समझ नहीं पा रहे तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, सुनिए। देखिए, अगर आप ऊपर से, अ, यहाँ पे लाइट थ्रो करेंगे और इस बॉल को आप इस तरह से Projectile Motion कराओगे, मीन्स कि यहाँ से सपोज कि ये कोई बॉल है जिसको आपने यहाँ पे ऐसे थ्रो किया और ये Projectile Motion कर रहा है, ऑलराइट। इस दौरान लाइट ऊपर से ऐसे नीचे की ओर आप डाल रहे हो, तो यहाँ पे जो बॉल का शेडो पड़ेगा, यहाँ पे जो बॉल का शेडो पड़ेगा वो शेडो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऐसे जा रहा होगा। जब ये बॉल दरअसल ऐसे Projectile Motion कर रही होगी तब इसका जो शेडो है एक्स डायरेक्शन में, यानी कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, वो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा होगा। इसका मतलब कि इस Projectile Motion का एक्स डायरेक्शन का जो कंपोनेंट है वो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है, ठीक है। अब दूसरी बात, सपोज कि यहां पे इस जगह पे कोई स्क्रीन लगाई हुई है आपने, ठीक है, और आप यहां से लाइट थ्रो कर रहे हो, ऐसे लाइट थ्रो कर रहे हो, ऑलराइट। अब ये बॉल आप थ्रो करते हो ऐसे, इसको Projectile Motion करवाते हो, तो ऐसे में इस स्क्रीन पे जो शेडो पड़ेगा, बॉल का शेडो पड़ेगा, वो कैसा दिखेगा सोचिए आप। वो पहले एकदम हाई वेलोसिटी से ऊपर जाएगा, फिर यहां पे रुक जाएगा, फिर नीचे की ओर आएगा और वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। I repeat, अगर लाइट आपने यहां से थ्रो की है, इस तरफ लाइट आपने लगाई है, तो इस बॉल का शेडो इस स्क्रीन पे इस तरह से दिखेगा। पहले इनिशियली वेलोसिटी ज्यादा होगी और फिर वो जीरो हो जाएगी, फिर नीचे की ओर वापस ज्यादा होती जाएगी। तो ये मोशन कैसी होगी? ये एक्सेलरेशन वाली मोशन होगी। और ये एक्सेलरेशन किसकी वजह से हो रहा है? ग्रेविटेशन की वजह से हो रहा है। भाई अगर ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होता तो ये ऑब्जेक्ट सीधा ऐसे ही चला जाता ना we zero की डायरेक्शन में।
है कि नहीं? ये सीधा ही v zero की डायरेक्शन में जाता। ये v zero की डायरेक्शन में आपने थ्रो किया, लेकिन फिर भी ये झुकता झुकता यहाँ पे आ गया, इस तरफ नीचे गिर गया, क्योंकि ग्रेविटेशन है। तो ये जो एक्सेलेरेशन मैं कह रहा हूं, ये एक्सेलेरेशन जो प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा? ऑब्वियसली g जितना होगा, ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन g जितना। तो हम ये कह रहे हैं कि y direction में जो मोशन हो रही है, या फिर ऐसे कहें कि इस Projectile Motion का जो y component है वो एक्सेलरेटेड मोशन कर रहा है। अब आई बात समझ में? तो इसका मतलब एज ए होल क्या हुआ कि ये Projectile Motion दरअसल x direction में कांस्टेंट वेलोसिटी वाली और y direction में कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाली मोशन है। या फिर ऐसे कहें कि इस Projectile Motion के दो कंपोनेंट अगर हम ले तो x direction में कांस्टेंट वेलोसिटी मिलेगी और y direction में कांस्टेंट एक्सेलरेटेड मोशन मिलेगी आपको। वैसे ये बात कि Projectile Motion दरअसल दो कंपोनेंट मोशन का समेशन है या रिजल्ट है, ऐसी बात सबसे पहली बार गैलीलियो ने बताई थी अपनी एक बुक में। बुक का नाम था dialogue on the world system. इसमें गैलीलियो ने Projectile Motion को इस तरह से, यानी कि दो कंपोनेंट मोशन के रिजल्ट के तौर पे समझाया था। चलिए अब हम आते हैं इसके इक्वेशंस की ओर। इसके लिए हमें जो इक्वेशंस डिराइव करने हैं उसके लिए पहले थोड़े इक्वेशन हमें लिखने पड़ेंगे। देखिए अभी तक हमने जो इक्वेशन लिखे हैं वो, अ, t is equal to zero time के लिए इक्वेशन लिखे हैं, ठीक है। अब हम t is equal to t time के लिए कुछ इक्वेशंस लिखते हैं। चलिए ले लेते हैं, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ for t is equal to t time. अब इसमें सबसे पहला जो हम लेंगे वो है x। x यानी कि t time में x direction में जो डिस्टेंस कवर किया है वो। अब आप जानते हो कि x direction में कांस्टेंट वेलोसिटी है, इसलिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि x is equal to velocity into time, यानी कि ये vx into time t। अब समझिए vx जो है वो v0x जितना ही होगा ना, क्योंकि x direction में वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो ये v0xt हो गया। अब देखिए v0x का इक्वेशन है हमारे पास v0 cos theta 0 into t, तो ये हो गया x का इक्वेशन, इसको हम नाम दे देते हैं 1। फिर इसी तरह से हम y का इक्वेशन ले लेते हैं, y यानी कि y direction में जो t time में डिस्प्लेसमेंट किया है वो। अब समझिए y direction में जो मोशन हो रही है वो कांस्टेंट एक्सेलरेटेड मोशन हो रही है, राइट। तो इसके लिए हम, अ, d is equal to v zero t plus one half A T square वाला इक्वेशन यूज करेंगे। तो यहाँ पे y है तो y is equal to v zero y t plus one by two a y t square ऐसा आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए we zero Y क्या है, we zero Y है v zero sine theta zero into t, फिर ये ए वाई माइनस जी होता है, इसलिए मैं यहाँ पे माइनस ले रहा हूँ, माइनस और फिर ये जी और टी स्क्वायर। याद है ना, वाई डायरेक्शन में जो एक्सेलेरेशन है वो कितना है, माइनस जी जितना है, इसलिए ए वाई इक्वल टू ले लिया हमने माइनस जी। तो देखिए ये हो गया इक्वेशन वाई का, ठीक है, इसको हम नाम दे देते हैं नंबर टू करके। चलिए अब हम लेते हैं we x का इक्वेशन, यानी कि टी टाइम के बाद एक्स डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है वो। वैसे ये बात हमने पहले ही कर ली कि वो we zero x ही हो जाएगा, और we zero x है तो फिर वो v zero cos theta zero यही होगा, राइट, क्योंकि हमने बात की कि एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी चेंज नहीं होती है, इसलिए ये इनिशियल वेलोसिटी ले लो या फाइनल वेलोसिटी ले लो, दोनों एक ही रहेंगे, v zero cos theta zero. ये बात आप खास तौर पे याद रखिए कि भाई जब Projectile Motion होती है तब एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी चेंज नहीं होती है। चलिए ये हो गया इक्वेशन थ्री। अब हम लेते हैं वी वाई का इक्वेशन, ठीक है, वी वाई यानी कि टी टाइम के बाद वाई डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है वो। अब समझिए वाई डायरेक्शन यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन में जो मोशन हो रही है वो एक्सेलरेटेड मोशन है, यस, ये कांस्टेंट एक्सेलरेटेड मोशन है। तो इसमें हम इक्वेशन यूज करेंगे v is equal to v zero plus A T वाला। तो यहाँ पे वाई डायरेक्शन है तो v y is equal to मैं लिख सकता हूँ v zero y plus a y t. देखिए ये जनरल इक्वेशन है, आप कहीं भी लगा सकते हो इसको अगर एक्सेलरेटेड मोशन हो रही है तो। अब we zero Y क्या होता है, we zero Y होता है v zero sine theta zero, right, और ये ए वाई यानी कि माइनस जी और ये टी, तो ये हो गया वी वाई, ये वी वाई का इक्वेशन हो गया नंबर फोर, राइट। और वैसे कहने की जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी लिख देता हूं मैं कि ए एक्स तो जीरो ही रहेगा, एक्स डायरेक्शन में तो कांस्टेंट वेलोसिटी है इसलिए एक्सेलरेशन जीरो है, और ए वाई वो तो माइनस जी ही रहेगा, ठीक है। तो ये हो गए सारे equation t is equal to T time के। आगे जो हमने लिए थे t is equal to zero time के लिए थे, अब ये हो गए t is equal to T time के। इसमें ये जो इक्वेशन वन टू थ्री फोर है ये आपको याद रखने, क्योंकि दरअसल अब इन इक्वेशंस को यूज करके हम Projectile Motion के जो इंपॉर्टेंट इक्वेशंस है वो डिराइव करने वाले हैं। Projectile Motion के हमें इंपॉर्टेंट इक्वेशन यानी कि उसकी मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट का टाइम, टाइम ऑफ फ्लाइट और रेंज, ये सारे इक्वेशन डिराइव करना है। तो इसके लिए अब हम आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको कहा कि आपको इक्वेशन वन टू थ्री फोर खास तौर पे याद रखने पड़ेंगे।
चलिए अब हम शुरू करते हैं सबसे पहले इक्वेशन से, वो है इक्वेशन ऑफ Projectile Motion, या फिर इसको कह सकते हो कि equation of path of Projectile Motion। इसके लिए हमें क्या करना है, देखिए हम यहाँ पे ये जो इक्वेशन 1 है ना, इसमें से t को लेके ये इक्वेशन 2 जो है इसमें डालने वाले हैं, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि substituting t from equation 1 into equation 2, यानी कि 1 में से हमें t की वैल्यू लेनी है। देखिए इक्वेशन 1 में से t की वैल्यू क्या हो जाएगी पहले देख लीजिए। ये इक्वेशन 1 है, इसमें से t is equal to हो जाएगा x upon v zero cos theta zero, जो कि आपको डालना है इस y के इक्वेशन में। Y के इक्वेशन में यहाँ पे t है और यहाँ पे t स्क्वायर है, वहां आप x upon v zero cos theta zero डालेंगे, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा इक्वेशन, देखिए y का equation y is equal to v zero sine theta zero, ये तो है ही। अब t आ रहा है तो t की जगह पे हमें क्या डाल देना है, x upon v zero cos theta zero, ठीक है, माइनस, माइनस क्या है, one half G T square, तो ये वन हाफ जी और टी स्क्वायर है तो टी स्क्वायर की जगह पे मैं लिख दूंगा x square upon v zero square cos square theta zero, right. अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये इक्वेशन ऐसा हो जाएगा। देखिए एक वी जीरो कैंसिल हो जाता है, यहाँ पे वी जीरो कैंसिल हो जाएगा, sine theta zero upon cos theta zero, यानी कि आप लिख पाओगे टेन थीटा जीरो। तो मैं यहाँ पे लिख, लिख देता हूँ ऐसे tan theta zero into x, ये ब्रैकेट में लेके मैं एक्स को यहाँ पे लिख रहा हूँ, माइनस, अब देखिए इसको ऐसे लिखते हैं हम, g upon v zero square cos square theta zero, इसको ब्रैकेट में लेके एक्स स्क्वायर को मैं बाहर लिख लेता हूं। इस तरह से लिखने का एक पर्पज है, वो क्या है अभी हम समझ जाएंगे। तो ये जो आपको इक्वेशन मिल रहा है वो इक्वेशन है दरअसल equation of Projectile Motion। Obviously ये एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन है और इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन ए करके, ठीक है। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है ये हम समझते हैं। This equation is similar to The equation of parabola, parabola that is y is equal to ax plus bx square. So the path is parabolic. देखिए ये जो इक्वेशन है ना, ये इक्वेशन इस इक्वेशन जैसा है, y is equal to a x plus b x square. ध्यान से देखिए आप, यहाँ पे जो a है उसकी जगह पे ये ब्रैकेट आ गया tan theta zero, और यहाँ पे जो b है उसकी जगह पे ये आ गया minus g upon v zero square cos square theta zero, बाकी एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर यहाँ पे आ गया। तो ये इक्वेशन दरअसल पैराबोला का है और ये इक्वेशन हमें पैराबोला के इक्वेशन जैसा मिल रहा है, जो कि दरअसल Projectile Motion का इक्वेशन है। तो इसी से पता चल जाता है कि Projectile Motion का पाथ जो है वो पैराबोलिक ही होना चाहिए। इसलिए हमने लिखा this is similar to the equation of parabola and so the path is parabolic of Projectile Motion. मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूं ऑफ Projectile Motion, राइट। चलिए, तो ये था पहला इक्वेशन। अब लेते हैं हम दूसरा इक्वेशन, और ये इक्वेशन है टाइम ऑफ मैक्सिमम हाइट, यानी कि ये जो प्रोजेक्टाइल ऑब्जेक्ट है, प्रोजेक्टाइल जो है वो जो मैक्सिमम हाइट अचीव करता है उसमें कुछ टाइम लगता है, तो वो जो टाइम है वो हम फाइंड करेंगे। अब देखिए इसको कैसे फाइंड कर सकते हैं। इसके लिए दरअसल हमें टी वाला कोई इक्वेशन चाहिए। अब एक बात समझिए, मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने के बाद वो ऊपर नहीं जाता ना, ज़्यादा ऊपर नहीं जा सकता, उसी को मैक्सिमम हाइट कहते हैं। तो मैक्सिमम हाइट पे जो वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी है वो जीरो हो जाती है, एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी वही रहती है, कांस्टेंट रहती है, लेकिन वाई डायरेक्शन की जो वेलोसिटी है वो जीरो हो जाती है। तो हम क्या करते हैं कि हम जो वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी का इक्वेशन है, यानी कि वी वाई का जो इक्वेशन है, that is v y is equal to v zero sine theta zero minus g t, ये इक्वेशन नंबर फोर है। इसमें हम v y is equal to zero ले लेते हैं और t is equal to T M लिख देते हैं, ठीक है। तो मैं वहीं से शुरू करता हूं कि for t is equal to T M, यानी कि जब टी एम जितना टाइम हो जाए, वी वाई इज जीरो, तब वी वाई जो है वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। So from Equation 4 now we can write. देखिए इक्वेशन 4 में पहले तो लेफ्ट साइड में v y equal to zero ले लिया मैंने। अब राइट साइड में क्या है, v zero sine theta zero, right, minus g t, लेकिन टी की जगह पे मुझे लिखना है टी एम। अब इसमें से आप टी एम को सब्जेक्ट बना लीजिए, तो टी एम इक्वल टू क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा v zero sine theta zero upon g, right. तो ये हो जाता है टी एम का इक्वेशन। टी एम यानी कि टाइम फॉर मैक्सिमम हाइट। तो ये हो गया हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट इक्वेशन। इसको हम नाम दे देते हैं अभी बी, ये हो गया बी। चलिए अब लेते हैं हम तीसरा इंपॉर्टेंट इक्वेशन और वो है टाइम ऑफ फ्लाइट। देखिए ऑब्जेक्ट यहां से निकला और ऐसे नीचे गिरा, तब तक ये उड़ रहा है, तो इसमें जो टाइम लगता है वो है टाइम ऑफ फ्लाइट। अब ऑब्वियस सी बात है कि टाइम ऑफ फ्लाइट जो है वो मैक्सिमम हाइट के लिए जो टाइम लगता है उसका डबल होगा, क्योंकि जितना टाइम ऑब्जेक्ट को मैक्सिमम हाइट पे पहुंचने में लगता है उतना ही टाइम मैक्सिमम हाइट से नीचे पहुंचने में भी लगता है। यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट जो है वो डबल हो जाएगा किसका, टीएम का, टाइम ऑफ मैक्सिमम हाइट का। तो मैं वहीं से ही शुरू करता हूं। टाइम ऑफ फ्लाइट को हम नाम दे देते हैं टीएफ, तो TF will be equal to two T M, but T M का तो इक्वेशन हमें मिल ही गया है, तो टीएफ का इक्वेशन बन जाएगा इससे two V zero sine theta zero upon g. ये हो जाता है टाइम ऑफ फ्लाइट का इक्वेशन। ये हमारा तीसरा इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, इसको ब्रैकेट कर लेते हैं हम। ये हो गया टाइम ऑफ फ्लाइट। मैं इसको नाम दे देता हूं इक्वेशन सी। चलिए अब हम फाइंड करते हैं चौथा इंपॉर्टेंट इक्वेशन, जो कि दरअसल मैक्सिमम हाइट का इक्वेशन है। तो चलिए फाइंड करते हैं हम मैक्सिमम हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल, इसको हम एच एम नाम देंगे। अब देखिए ये मैक्सिमम हाइट दरअसल वाई डायरेक्शन में, यानी कि वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में काटा हुआ मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, राइट। तो इसमें हमारा जो y का इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर 2, y का इक्वेशन क्या है, v zero sine theta zero t minus one half g t square. ये जो इक्वेशन है इसको हम यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें y is equal to H M होगा जब t is equal to T M होगा। मैं फिर से कह रहा हूं, जब t is equal to T M होगा, ये टी एम, तब y जो है वो एच एम होगा। समझने की कोशिश कीजिए, जब इतना टाइम पास हो जाएगा तब जो y है वो मैक्सिमम हाइट एच एम ही बन जाएगा ना। मैक्सिमम हाइट एच एम जब होगा तब इतना टाइम पास हो गया होगा, राइट। तो हम यही बात उसमें डाल देंगे, मीन्स इक्वेशन नंबर 2 में डाल देंगे। मैं यहां से लिखता हूं For t is equal to T M, y is equal to H M, that is maximum height, right? So now from equation 2 we can write, देखिए इक्वेशन 2 में वापस याद दिला दूं कि लेफ्ट साइड में है y, लेकिन मुझे y की जगह पे क्या लिखना है अब H M, right, is equal to right side में पहली टर्म है v zero sine theta zero t, तो ये हो गया v zero, ये साइन थीटा ज़ीरो। अब जो t है वहां पे मुझे लेना है टी एम, लेकिन टी एम का ऑलरेडी इक्वेशन पड़ा है हमारे पास, v zero sine theta zero upon g, right. तो ये मैंने डाल दिया equation, minus one half g t square है, तो ये हो गया माइनस वन हाफ जी, और टी स्क्वायर यानी कि टी एम का स्क्वायर यानी कि v zero square sine square theta zero upon आ जाएगा जी स्क्वायर। आ रही बात समझ में? अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए राइट साइड की जो पहली टर्म है इसमें ऐसे हो जाएगा ये v zero square sine square theta zero upon क्या हो जाएगा ये जी, माइनस ये हो जाता है वन बाई टू और एक जी कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या v zero square sine square theta zero upon g. तो इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो हमें एच एम का इक्वेशन मिल रहा है। एच एम इक्वल टू क्या हो जाएगा ये v zero square sine square theta zero upon upon हो जाएगा टू जी, राइट। तो ये हो गया मैक्सिमम हाइट का एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन। इसको हम ब्रैकेट कर लेते हैं, H M is equal to v zero square sine square theta zero upon two g, और इसको हम नंबर दे देते हैं डी, ये है डी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और लास्ट इक्वेशन हम डिराइव करते हैं, वो है दरअसल रेंज का इक्वेशन। रेंज यानी जहां से आपने ऑब्जेक्ट को फेंका और जहां पे जाके वो गिरा वहां तक का डिस्टेंस। तो चलिए इसको फाइंड करते हैं। हॉरिजॉन्टल रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल, इसको हम कैपिटल आर कहेंगे। अब देखिए ये जो हॉरिजॉन्टल रेंज है वो दरअसल एक्स डायरेक्शन में किया हुआ डिस्प्लेसमेंट है, राइट। तो ऑब्वियसली इसमें एक्स का इक्वेशन चलेगा। हमारा equation number one, x is equal to v zero cos theta zero into t, right, इसको हम यूज करेंगे।
अब इसमें x की जगह पे हम ले लेंगे रेंज r और जो t है उसकी जगह पे हम ले लेंगे TF, time of flight. क्यों? क्योंकि जब ऑब्जेक्ट ऐसे ऊपर से नीचे की ओर आता है तब तक जो टाइम लगता है वही उसका टाइम ऑफ फ्लाइट है और उसी में इसने ये रेंज r cover की है। तो हम t is equal to T F ले लेंगे और x is equal to r डाल देंगे किसमें, इक्वेशन 1 में। तो मैं यहाँ पे लिखता हूं for t is equal to T F, x will become range r. So from equation 1 we can say that r is equal to, देखिए मैं x की जगह पे ले रहा हूं अभी r, r is equal to v0 cos theta 0 into t की जगह पे क्या लेना है आपको, TF। अब TF का भी इक्वेशन है तो वो डाल देते हैं हम। देखिए ये हो जाएगा v0 cos theta 0 और TF का इक्वेशन क्या है, TF का इक्वेशन है two v zero sine theta 0 upon g, right. तो इसको अब अरेंज कर लेते हैं हम, हम इसको लिख सकते हैं, देखिए मैं ऐसे लिख रहा हूँ we zero square, फिर यहाँ पे लिख रहा हूँ two sine theta 0 cos theta 0 upon g. इस तरह से लिखने का एक पर्पज है। आपको याद होगा कि two sine theta cos theta is equal to sine two theta होता है, तो वही हम यहाँ पे लिख पाएंगे। तो ये आर का इक्वेशन हो जाएगा v zero square upon g into sine two theta zero, right. ये हो गया आर का इक्वेशन, आर यानी कि रेंज का equation, v zero square upon g and sine two theta zero. ये हमारे लिए एक और इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, इसको हम नाम दे देते हैं ई। अब इसी में से हम मैक्सिमम रेंज भी फाइंड कर सकते हैं, जरा वो भी देख लीजिए आप। देखिए आप देख पा रहे हो कि रेंज का जो ये इक्वेशन है वो थीटा पे डिपेंड कर रहा है। तो इसका मतलब कि अगर हम थीटा बदलेंगे तो सेम वेलोसिटी के लिए सेम कंडीशन में आपको रेंज अलग-अलग मिल सकती है। तो मैक्सिमम रेंज कैसे मिलेगी ये जरा समझते हैं। मैक्सिमम रेंज ये मैक्सिमम रेंज के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें ऐसा करना चाहिए कि जिससे ये जो साइन टू थीटा है ना, उसकी मैक्सिमम वैल्यू हमें मिले। अब देखिए साइन की मैक्सिमम वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकती है? वन हो सकती है, ठीक है। तो अगर ये sine two theta zero is equal to one आ जाए तो रेंज मैक्सिमम हो जाएगी, आप समझ रहे हो। तो इसके लिए थीटा जीरो कितना लेना चाहिए? इसके लिए थीटा जीरो ले लो 45, तो ये 45 मल्टीप्लाइड बाय 2 यानी कि 90, तो साइन 90 हो गया 1, तो साइन 90 1 है तो आर की वैल्यू मिल गई आपको मैक्सिमम, राइट। तो वही बात अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूं कि for theta 0 is equal to 45 degree R will become R maximum, range will become maximum. So now we can write कि R max is equal to क्या इक्वेशन हो जाएगा, V zero square upon G, और यहाँ पे ये हो जाएगा साइन टू थीटा जीरो यानी कि टू इंटू फोर्टी फाइव डिग्री, तो ऑब्वियसली ये टोटल साइन 90 हो जाएगा। तो इससे आपको आर मैक्स का इक्वेशन मिल जाता है, R max is equal to V zero square upon G, यानी कि मैक्सिमम रेंज जो है वो आपको V zero square upon G से मिल जाएगी। ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन, इसको ब्रैकेट कर लेते हैं हम। ये हो गया आर मैक्स का इक्वेशन। देखिए इसके लिए कंडीशन फॉलो होना जरूरी है। ये तभी पॉसिबल है जब थीटा जीरो 45 डिग्री हो, यानी कि एंगल ऑफ प्रोजेक्शन इसको बोलते हैं। एंगल ऑफ प्रोजेक्शन जो है वो 45 डिग्री हो तभी आपको आर मैक्स मिलेगा, और वो मिलेगा V zero square upon G. ये हो जाता है हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इक्वेशन, इसको नाम दे देते हैं हम एफ। देखिए ये जो मैक्सिमम रेंज है इसके बारे में एक बात कर लेते हैं हम। देखिए ऐसे स्पोर्ट्स जिसमें किसी ऑब्जेक्ट को मैक्सिमम रेंज तक फेंकना होता है उसमें स्पोर्ट्समैन इस थियरी का यूज करते ही हैं, यानी कि वो ऑब्जेक्ट को ऐसे थ्रो करते हैं ताकि एंगल ऑफ प्रोजेक्शन जो है 45 डिग्री रहे, ताकि जो रेंज है वो मैक्सिमम मिले। देखिए किसी भी ऑब्जेक्ट को थ्रो करना वो दरअसल Projectile Motion ही है, राइट। तो उसमें जो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन होता है वो अगर आप 45 डिग्री रखते हो तो उसकी रेंज आपको मैक्सिमम मिलेगी। जैसे कि जेवलिन थ्रो है तो जेवलिन थ्रो में sportsman angle of projection exactly 45 रखने की कोशिश करता है ताकि उसको रेंज जो है मैक्सिमम मिले। ऐसे ही अगर क्रिकेट में आपको सिक्स मारनी है तो आपको बैट इस तरह से मारना चाहिए ताकि बॉल का जो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है वो 45 डिग्री रहे।
इससे क्या होगा कि जो बॉल की रेंज है वो मैक्सिमम मिलेगी, यानी कि आपको सिक्स मिल सकता है। तो इस तरह से स्पोर्ट्स में ये इक्वेशन यूज होता है। इतना ही नहीं, मिलिट्री में भी इस इक्वेशन का यूज होता है। जैसे कि अगर आपको कैनन मैक्सिमम रेंज तक भेजना है तो ऑब्वियसली आपको उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन 45 डिग्री रखना चाहिए। अगर आपको कोई रॉकेट मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम रेंज तक भेजना है तो उसके लिए एंगल ऑफ प्रोजेक्शन 45 रखना चाहिए। कोई मिसाइल भेजनी है तो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन आपको 45 रखना चाहिए। तो इस तरह से जहां भी आपको ऑब्जेक्ट की मैक्सिमम रेंज चाहिए वहां पे उसको थ्रो करते वक्त उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन जो है वो 45 डिग्री रखना चाहिए। तो आपको maximum range R max is equal to V zero square upon G मिल जाएगी। अब आखिर में एक फिगर देख के, Projectile Motion की एक फिगर देख के हम इस टॉपिक को कंक्लूड करेंगे। देखिए, ये है एक Projectile Motion जिसमें अलग-अलग पॉइंट पे आपको वेलोसिटी की डायरेक्शन दिखाई है। जैसे कि ये शुरू में वेलोसिटी v0 इस तरफ है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे इस पॉइंट पे वेलोसिटी v इस तरफ है। अब ये v0 नहीं रहेगी, यहाँ पे वेलोसिटी ऑब्वियसली चेंज हो जाएगी क्योंकि इसका y कंपोनेंट चेंज होता है। X कंपोनेंट तो बदलेगा नहीं, लेकिन y कंपोनेंट चेंज होता है। फिर यहाँ पे वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में यानी कि इस तरफ होगी, यहाँ पे वेलोसिटी टेंजेंशियल इस तरफ होगी और यहाँ पे वेलोसिटी टेंजेंशियल यानी कि इस तरफ होगी। अब इस पूरी मोशन के दौरान आप देखिए कि इसका जो x कंपोनेंट है वो v0 x caret i, v0 x caret i, v0 x caret i, यहाँ भी v0 x caret i और यहाँ भी v0 x caret i है। यानी कि पूरी मोशन के दौरान जो x कंपोनेंट है वो चेंज नहीं होता है, जबकि y कंपोनेंट यहाँ पे था v0 y caret j, यहाँ पे हो गया vy, यहाँ पे तो vy जीरो है। अब देख रहे हो vy जीरो है क्योंकि ये मैक्सिमम हाइट है। मैक्सिमम हाइट पे जाने के बाद y डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं हो सकती ना, उसी को मैक्सिमम हाइट कहते हैं। और यहाँ पे ये v y, अ, ये रहा v y caret j नीचे की ओर, और यहाँ पे ये v zero y caret j नीचे की ओर आ गया। यहाँ पे एक बात और ये भी समझ लीजिए कि जब आपने ऑब्जेक्ट को थ्रो किया था तब v zero y ऊपर की ओर थी और उतनी ही वेलोसिटी v zero y यहाँ पे नीचे की ओर मिलेगी। इसका मतलब ये हुआ कि जब आपने ऑब्जेक्ट को थ्रो किया तब जो वेलोसिटी थी वही सेम वेलोसिटी आपको यहाँ पे मिलेगी, लेकिन वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में यहाँ पे इस तरह से एंगल बनाती मिलेगी। हाँ, एक और चीज, अगर ये एंगल थीटा जीरो था तो यहाँ भी आपको एंगल जो है वो थीटा जीरो मिलेगा, लेकिन वो अपोजिट डायरेक्शन में मिलेगा, इसलिए आपको इसको माइनस थीटा जीरो लिखना चाहिए। ये बात आपको याद रखनी है कि जब आप ऑब्जेक्ट थ्रो करते हो तो ऑब्जेक्ट थ्रो करने के बाद जब वो नीचे गिरता है, वही हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नीचे अगर गिरता है तो वहां पे वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड जो थ्रो किया था उतना ही होगा।
इतना ही नहीं, इसका जो एंगल है वो अगर यहाँ पे थीटा ज़ीरो था तो यहाँ भी वो माइनस डायरेक्शन में लेकिन थीटा ज़ीरो जितना ही रहेगा। ये सारी बातें तब सही है जब आप एयर रेजिस्टेंस को इग्नोर कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे हमने एयर रेजिस्टेंस कहीं भी कंसीडर नहीं किया है, इसलिए ये सब कुछ हम कह पा रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ मैक्सिमम हाइट के लिए जो एक चीज़ है वो जरा मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। देखिए, फॉर मैक्सिमम हाइट आप कह सकते हो कि V Y is zero, V X is the same V zero X and theta will be zero, right. ये मैक्सिमम हाइट के लिए आपको इतनी बातें खास तौर पे याद रखनी है। अच्छा, इसके साथ ही साथ ये भी हमने वैसे डिस्कस कर लिया, मैं रिपीट कर देता हूँ कि जब आपने ऑब्जेक्ट को थ्रो किया तब जो वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड थी, यानी कि जो उसकी स्पीड थी, वही स्पीड उसको मिलेगी जब वो नीचे गिरता है तब। कंडीशन ये कि ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जब नीचे गिरता है तब की बात है। अगर आप इसकी स्पीड यहाँ पे थोड़ा सा नीचे ले जाके सोचो, सपोज कि ये ऐसे स्लांट है, सरफेस जो है स्लांट है, और आप इसको नीचे आने दो, फिर वहाँ पे वेलोसिटी आप चेक करो या फिर उसका मैग्नीट्यूड आप चेक करो तो वो बदल जाएगा, राइट। एग्जैक्टली हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अगर आप इसको देखो तो जहाँ से आपने इसको प्रोजेक्ट किया था और जहाँ पे ये गिर रहा है, उन दोनों जगह पे इसकी स्पीड सेम रहेगी। I hope कि ये पूरा टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और इसके साथ मैं बता दूं कि इसके क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रखी हुई है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हो।